एजरा को पुस्ताक एक अध्याए कोरेश राजा को गहसना फारेश का राजा कोरेश को पईलो बर्षमा एर्मिया द्वारा भनियेको परमप्रभु को बचन पूरा हुना परमप्रभुले फारेश का राजा कोरेश को रिदेलाई उत्यजित पार्नुबयो फल्सरुप उनले आपनो राज्ये बरी मौकिक अनी लिखित रुप मा एस्तो गोशना गरे फारेश का राजा कोरेश एसो भन्चन परम्प्रभु शोर्ग का परमेशोले प्रिथिविका सबई राज्ये मलाई दिनो भाएको छा वहलेने मलाई यहुदाको येरुसलेमा वहाको निन्तियोटा मंदिर बनावना आग्या गर्नो वैको छा तिमियरुको बीजमा उने वहाका प्रजाको प्रतिक मानिस संग परमेशोर रहुन शो यहुदा को येरुसलेम मा उकलेर जावस र येरुसलेम मा हुनो ने परमिशोर इज्रायल का परमिशोर परमप्रभु को मंदिर तेसले पुननिर्मान गरोश बाचे को प्रतिक यहुदी जाहा जाहा चा तेस ठाव का बासिंदा अरूले एरुसलेम इस्तित परमिशुर का मंदिर को निम्ती तेसलाई सुन चादी धन संपती रा गाई बस्तु अरू तथा राजी खुशी को भेटी जुटाउनो परने शा कईद गरिय का अरू एरुसलेम मा फरके का तेस पसी एरुसलेम मा परम्प्रभु का भवन को पुन निर्मान गर्न परमिशुर ले उत्तेजित पार्न भाय का यहुदार बेन्यमिन का परिवार का मुख्य मानिश अरू अनि पुजारी अरू र लेवी अरू सबई ने अरू सबयले राजी खुशिले दिये का भेटी का साथ सून र चादी का बस्तो अरू दन संपती गाई बस्तो र बहु मल्ले पदार्थ अरू दिये र तिनी अरूलाई साहाय था गरे। तेस बायक नभुकदने शोर ले एरुसलेम बाटा लियाए र अपनो देवता को मंद सिर्मा राखे का प्रम्प्रभुको भवन का भाडा अरू राजा कोरेशले निकाले अने फारेश का राजा कोरेशले ती भंडार का जिम्मावाल मित्रे ताको जिम्मामा दिये तिनले यहुदा का राजकुमार सेस बस्तर को निम्ती ती चीज अरू को योटा तालिका बना हजार, चादी का बाटा 39, सुन का कचवरा 30, चादी का बिविन्न किशिन का कचवरा 410, अन्ने भाडा अरू हजार, सुन्र चादी का भाडा अरू सबय को जम्मा संख्या पाच जार चार से थियो, कईद मा लगिये का अरू बेविलोन बाटा येरुसलेम फरकदा सेस पस्चर ले, ती सबय एरुसलेम मा ल्याये, एजरा को पुस्तक दुई अध्याये, कईद बाटा फरकने अरू को सुची, कईद बाटा चुटकारा पाये रा आये का प्रांद का मानी सरू इने हुन, जसला बेविलोन का राजा नभुकदाने स्चर ले बेविलोन मा कईद करे रा ल लेहिपमया, चर यहा, रेल यहा, मोर्दकई, बिलसान, मिस्पार, बिगबई, रेहुम, रबन यहा का साथ आये का थिये विज्रायल को प्रजा का पुरुशर को नामा वली पारोश का परिवार का 2001 से बहतर सपत्या का परिवार का 3 से बहतर आरा का परिवार का 7 से पचतर येशुवर रयुवाप को घरना बाटा पहत मुआप का परिवार का 2008 से बार इलाम का परिवार का 12 से चोन्न जत्तु का परिवारका 945, जक्कै का परिवारका 660, बानी का परिवारका 660, बेवे का परिवारका 630, अजगात का परिवारका 1222, अदोनी काम का परिवारका 660, बिगबै का परिवारका 2000, आदिन का परिवारका 4000, जार चाउन्न, इज खिया बाट आतेर का परिवार का अंधानबे, बेज़े का परिवार का तीन से तेश, योरा का परिवार का एक से बारा, आसुम का परिवार का दू से तेश, गिवार का परिवार का पंचानबे, बेतलिहिम का मानी सरू एक से तेश, नतुपात का मानी पनना अनना तोत का मानी शुरू 5000 अज्मा बेद का मानी शुरू 42iento कपीरा य। य। लिवदी का मानी शुरू 6000 नैय हो का मानी शुरू absolument 1831 भिखमा मानी शुरू 1200 22, बेथेल रह एका मानी सरो 2 से तेस, नेव का मानी सरो 2 न, मक्विस का मानी सरो 1 से छपन, औरको एलाम का मानी सरो 12 से चाउन, हारिम का मानी सरो 3 से बीस, लोद हदेद रह उनो का मानी सरो 6 35 यरिहो का मानी सरो 3 से पailतालिस, 25 का मानी सरो 335, पुजारी हरू, इस्व को बंग्शबट यदा यहा का परिवार का 9 से 3 तर, इमेर का परिवार का 1,09, पस हूर का परिवार का 1,24, आरिम का परिवार का 107 लेवी हरू ओदविया को बंगशबाट येशुव रकादमी यल का परिवार का चवत्थर गबया हरू आसाप का परिवार का 128 मंदिर का द्वारपाल हरू सल्लूम आतेर तलमन अक कूप हतिता सोबै का परिवार का जम्मा 149 मंदिर का सेवा करू सीहा, हसुपा, तब्बाओत, किरोष, सिया, पादन, लेबाना, अगाबा, अककूप, अगाबा, सल्मय, हनान, गिद्देल, गहरका, रायाह, रसिन, नकोदा, गज्जाम, उज्जा, पसेह, बेजै, असना, मोनिम, नेपुसिम, बुक, हकूपा, अहुर, बसलूत, महिदा, हर्षा, बरकोष, सिशरा, तेमस, तेमह, नसिह, रहतिपा का परिवार हरू. सल्मान का सेवका संतान, सोथै, हसोपेरेत, पारुद, याला, दरकोण, गिद्देल, सपत्या, हतिल, पोकेरेत, हसेबाइम, रा, आमिका परिवार हरू. मंदिर का सेवक अरू, रसोलोमन का सेवक अरू, का संतान को संख्या जम्मा, तिनसे बयन अब्वे. तेल, मेलह, तेल, हर्षा, के रूप, आदोन, र, इम्मेर, सहर बाटा आयका अरूले, आपना परिवार अरू, इजराल को बंग्स बाटा आयका हून, बने र, बतावन सकेनन. इहुन, दला यहा, तो बिया, नको दा का परिवार का जम्मा, चासे बाउन, र, पुजारिय अरूबाटा, होबा यहा का परिवार, हकोस का परिवार, र, गिलादी बर्जिलाई की एउटी छोरिलाई बिवाह गरे र, तिनके नाव राखने बर्जिलाई का परिवार, इने अरुख बंग्शावली का सुची मा दर्ता गरियेका नाव अरुमा आपनो नाव खोजे तरती पाये नन। इसले तीनी अरुपुजारी गिरीको निम्ती असुद्ध ठारियेका उनाले अयोग्य ठारिये। अनि राजे पाल ले उरिम रतुमिम ले सेवागरने कुने योटा पुजारी नहाउंजेल तीनी अरुलाई महापवित्रत्थो खाना मनाई गरे। बहलाई वएका जम्मय मानिस अरुपुरसंख्या 3230 से थियो%, तीनी अरुपा 2010 تासी अरुसात 3330 से चना थिये, ती वायक तीनी अरुपा दुशे पुरुष्र इस्त्री गबया हरु थिये। तिने अरुका घडा रुक संख्या 736, खचर 245, उट 435 रगदा 620 थिये। तिने अरु एरुसलेमा परम्प्रभु को भावन मा आये पची कुने कुने परिवार का मुख्य मानी सरुले चाएं परमिश्र को भावन तेसको पहिले के ठामा पुननिर्मान गरना स्वैच्या बेटी अरु दिये। तिने अरुले आपनो अवकात अनुसार मंदिर फुननिर्मान गरने भण्डार मा जम्मा एक सटी हजार सुन का सिका पाच हजार चादी का सिका रपुजारी अरुले लाउने सई पशाक हरु दिये। पुजारी अरु लेबी अरु गवया हरु द्वारपाल हरु रा मंदिर का सेवक हरु अरु कोई मानिस हरु को साथ आपनो सहर अरुमा बसबास गरे रबाकी इजराली हरु आपनो सहर अरुमा बसबास गरे। इजरा को पुष्टक तीन धे बेदी को पुर्ण इस्तापना सातों मैना लागे पची इजराली अरू आपनो सहर अरूमा बसी सके का थिये तिस बेला मानिस अरू एउटेई मानिस जस्तो भायरा एरू सलेमा भेला भाये तब पर्मिशुर का जन मोसा को बेवस्तामा तुकिये अनुसार होमबली चड़ाउना यो सा दाक का छोरा ये सुहा रतिन का संगी पुजारी अरू औरू अनि सालती यल का छोरा एरू बाबेल रतिन का सहयोगी अरू इजराल का पर्मिशुर को बेदी निर्मान गरने काम मा भहे तापने तिनी अरूले बेदी तेसको जग मा थी निर्मान गरे रतिसे बेदी मा तिनी अरूले परमप्रवु को निम्ती बिहाना र बेलू की का दुबई स्तमाय का बलीदान मा होमबली चड़ाए तेस पछी प्रति दिन को निम्ती तोकिये को संख्या अनुसार होमब मंदिर को पन निर्मान तिनी अरुले डकर्मी र सिकर्मी अरुको निम्ती रुपया अनि सीदोन र टूरस बासी अरुलाई लेबनान बाटा सम्मंद्र को बाटो भहरा युप्पा सम्म देवदारुका काठ अरुल्याउन तेल र खाद्दे दिये किना वने तिने अरो ले फारेस का राजा को रेस बटा एसो गरने अनुमती पाएका थिये एरुसलेमा बहेको परमिशको भावनमा फर्केरा आयेका दोस्रो बर्षको दोस्रो मैनामा साल्तियल का चोरा एरु बाबेल र येसु दाक का चोरा येसु अले तिनी अरुका बाकी दाजु भाई अरु अर्थात पुजारी अरु र लेवी अरु र कईद बाट एरुसलेमा फरके रा आयका सबय जनाले काम सुरू गरे, परम्प्रभुका भावनको निर्मान कारेको रेक्टेक गर्ना 20 बर्षा ररे तेस बंदा उबोको लेवी अरुलाई तिने अरुले नियुक्ता गरे, परमप्रभुका भावन को निर्मान गर्ने अरुको रेखदे गर्ने काम्मा येशु और तिन का छोरा अरु र भाई अरु र काद्य मियल र तिन का छोरा अरु ओद बिया का संतान अरु र ओनादात का छोरा हरु र तिन अरु का छोरा अरु र भाई अरु जो सबई लेवी एक साथ लागे का थिये परमिशलाई दान्यबाद दिदै यसो भने रगाई वहाँ असल उनन्च वहाँ को करूना इज्राइल माथी सदा सर्वदाई रही रहन्च अनि परमप्रभु का भवन को जग बसाली एको कारण सबई मानी शरूले ठुलो अशोरले परमप्रभु को इस्तूती गरे तर अगी को भवन देखेका धेरेई जना ब्रीद पुजारी अरू लेवी अरू रा परिवर का मुख्या अरू भवन को जग बसाले को देखेरा रोय र चरको शोरले बिलाप गरे र अरू धेरे चाई आनन्द ले जैजेकार गरे आनन्द ले करायको शोर र रोयको शोर कस्चे ले ठम्यों न सकेना किनवने मानी शरूले करायको शोर चरको थियो तियो आवाज टाड़ा टाड़ा समपनी सुनिन थियो इजरा को पुस्तक चार अध्याए बिरोदी अरुको बाधा कोईद बाटा फरके रा आये का अरुले परम प्रभु इजरायल का परमिशुर को मंदिर बनावदे छन बनने कुरा जब यहुदार बिन्यमिन का सत्र अरुले सुने उने अरु एरु बाबेल एशुआ र परिवार को मुख्य मानिश रुकाहा आये र एशुआ भने आमिलाई पनी तपाई संग भवन निर्मान गर्न दिन होस कीन बने हमी पनी तपाई रुजै तपाई रुका परमिशर को कोजी गर दसों रहा हमीला यहाँ ल्याओने असुर का राजा एशर हाद दोन को पालो देखीने हमी वहालने बलीदान चनो दे आयेका छों तर येरू बाबेल एसु और इज्राइल का बाकी रायका परिवार का मुख्या अरूले उनी अरूलाई एसु बने यो भावन जो हमी आमरा परमिश्र को निम्ती निर्मान गरी रायका छों तेस मा तिमी अरूको केही समंद छोंगा फारेश का माहराजा कोरेशले हमी लाइ आज्या गरनो बाय जैं हामरा परम प्रवु इस्राइल का परमिश्र को निम्ती यो भावन हमी मात्र निर्मान गरने सों तब तिस देश का मानी शुरूले यहुदी अरुको मन निरास गरवन रत्यो भवन निर्मान गरने काम बिथलना त्रा सालने काम सुरू गरे तिनी अरुको अभी प्रायलाई नास गरना उनी अरुले तिनी अरुको बिरुद्धमा काम गरना सल्लाकार अरुलाई भाड़ामा लिये फारेश का राजा कोरेश को सासनकाल भरी रद्द्वार को दारा को सासनकाल सम्मा इस तो काम चली नहीं रहो आहा सुरस्र आठ जार्शेस को समय मा बिरोद आहा सुरस्र का राजक्त काल को सुरु मा तिस देश का मानी सरुले यहुदार एरुसलिम का बासिंदारु का बिरुदमा योटा अभियोग पत्रा लेखेर पठाए फारेश का राजा आर्था सास्त को पालमा बिस्लाम मित्रेता तावेल रतिन का सबय सायोगी अरुले उनला योटा चिठी लेखे त्यों चिठी आर्माइक अच्छेर रा आर्माइक भासामा लेखे गोधियो सेनापती रेहूम रसाचीब सिम्साई ले एरुसलिम को बिरुदमा तला का बिवरन अरुदियेर आर्था सास्तला योटा चिठी लेखे सेनापती रेहूम साचीब सिम्साई राउनी अरुसंगा काम गरने सबय सायोगी अरु अर्थात त्रीपोलीस, फारस, एरेक रा बेविलोन का मानिश रुमाती अधिकार गने नैदीश हरु रा हाकीम हरु तथा सुसन का एलामी हरु एबम अरु मानिश रु जसलाई महान र प्रसिद्ध असुर वनिपल ले देश निकाला गरेरा सामरिया को सहर र इुफरेटिस नदीको पारीको प्रांतमा बसालेका थिये उनियोर ले पठायको चिठीको नकल यही थियो आर्था सास्ता महाराजा कहा अजुर का दास युफरेटिस पारीका मानी सरुबाटा महाराजालाई योकुरा जाहे रोज की अजुरलाई छोडेरा एस ठावमा आयेका यहुदी अरु येरुसलेमा आई पुगेरा तिस दुरुस्टर वागी सहर को पुननिर्मान गरी रहेका छन। तिनी अरुले तिसको जग मर्मत गरी तिसको परखाल सिद्धेवने लागे का छन। महाराजालाई योकुरापनी था होज की तिनी अरुको सहर को पुननिर्मान भायो र तिसको परखाल सिद्धाईयो बने तिनी अरुले राजकार आये कार अथवा महसुल तिरने छैनन औनि आखिरमा राज सत्तामा हानी लैईएने छा हामी ले राजाको निमक खायेका होना ले राजाको अपमान वहेको हेरना हामी ले उचित नलागेको ले महराजालाई योकुरो जननावन लाई हामी यो संदेश पठाई रायकाशों कि यो हजुर का पुर्वजारु का अविले खरुको तलास गरी बक्षियोस अबिलेक अरुमा खोजे अजुरला योकुरो थार लागने शा कि योज सहर योटा बागी सहरो राज सत्ता रा प्रांत अरुमा थी हाने पुर्योंने योज सहर प्राचिन काल देखिने राज द्रह भायको हो तिसे करण यो उजार पारिये को थियो महराज कहा हमी यही जाहर गला चाहन चायों की येदि इस सहर को पुर्ण निर्मान भयो ररर इसको परखाल सिद्धाईयो वने तिसको परिमान यही उने छा कि इुफ्रेटिस पारी को प्रांतमा हजुर को कही अधिकार राने छैना राजाले इस्तो जबाप पठाए सेनापति रेहुम सचीब सिम्षै रा सामरिया रा इुफ्रेटिस पारी को प्रांतमा बसने तिन्य रुक सबै बाकी सयोगी अरुलाई अभिबादन तिम्य अरुले मलाई पठाएको पत्र मेरो सामो पड़ियो रा अनुबात गरियो मैले उकुम गरे रा खोज तलास गरियो अनि यो पायोकी तिस सहर ले राजस्ता को बिर्धमा गरेको राजद्रोह को योटा लामो इतिहास रहे चा, र बिद्रोह रा राजद्रोह त्य हा चलिने आए को रहे चा यूफरितिस फारे को सारा प्रांत माथी आपनो अधिकार जमायर सक्तिसाली राजा अरृले एरुसले माथी सासन गरेका छन। अनि मानिश रूले राजकर आयकर रो महसुल तिनी अरुले तिरने गरेका रहे छन। एसे गरन इमानी शरुक लाई काम रोकने पर्षबनी आदेस जारी गर, तिस बिशेमा मवाटा उर्दी नावुन जेल, तिस सार को पुनो निर्मान नहोश, येस बिशेमा तिमी अरुले आपनो कर्तब्बे को अपहलना नगर, यो खतरा मा खतरालाई राज की ए हित को बिरु का स्वयोगी अरुको सामने पड़ी सकने बित्ति के, उने अरु एरुसले मा गए, येहुदी अरुलाई जावर जस्त साथ काम रोकना लगाए, इसरी एरुसले मा परमप्रभु का भावन को काम रोकियो, फारेश का राजा दारा को, राजकतो काल को दोस्रो बर्ष सम्ह त काम रोकियो, एजरा को पुस्तक पाच अध्य, दारा लाई ततन्य को पत्र, हांगई अगमभकतार इद्धो को बंग्ष का जकरियार अगमभकताले, येहुदार रा, येरुसले मा बहे का, येहुदी अरुलाई तिनी अरुमाती प्रभुत्त गर्नों ने, इसराईल का पर पर्मिशुर का भवन को पुन निर्मान गर्न थाले, रा पर्मिशुर का अगमभकतार इद्धो को पनी तिनी अरुका साथ दिये रा, तिनी अरुलाई सगाए। ये फ्रोडिस पारीको प्रान तका राजे पाल ततने शत्तर बोजनाई रा उनिय अरुका सहयोगी अरुले तुरुनते तिनी अरुका हा आयरा सोदे। इस मंदिर को पुना निर्मान रा पुना इस्तापन गर्न तीमिय अरुलाई कसले अधिकार दियो। उनियर ले तिनियर संग तिस निर्मान को लागे काम मा लागने मानिशर को नाम पनी मागे तरह यहुदी धर्म गुरु अरुमाथी परमिशर को निगहा वहे को ले दारा राजा कहा खबर पुगे रा तिसको जबाप मा राजा की ए पत्र नपाउंजेल काम गरी रह नबाटा तिनी अरलाई कसेली रोपना सके ना दारा राजालाई इुफ्रेटिस पारी को प्रांत का राज्येपाल ततने सतर बोजनेर उन्योर का सहयोगी अरूर अर्थात इुफ्रेटिस पारी का अधिकारियोर ले पठाय को चिठी यही हो उन्योर ले पठाय का चिठी को लिकित पीवरन एस परकार सहाँ दारा राजालाय हर्दिक अभिबादन महाराज कहां युकुरा जायर होश की हमी यहुदा को प्रांत महान परमिशल को मंदिर बये को इस्तान मा गएका थियों त्या मानिश अरुले ठुला ठुला डुंगा अरुले तियो निर्मान गरी रहेका र परखाल मा काठ हरु राखने काम गरी रहेका रहेचन चो काम तिनी अरुले पुरायतन सिल्वाई जारी राखेकार धर्म गुरु अरुको नेर्देशनमा निक्कई प्रगती भईरायको हामले देखियों एस भवन को पुर्ण निर्मान र पुर्ण इस्थापन गरना तिमी अरुले कसले अधिकार दियो वनी आमिले तिनी अरुले सोदेऊं अनि हजुरलाई सुचना दिना तिनी अरुका अग्वा अरुका नाव को सुची तायार करना हामी ले तिनी अरुका नाव पनी माग्यों। तिनी अरुले एस्तो जबात दिये हामी तो सोर्गर प्रिथिवी का परमेशोर का सेवक हो। देरे भर्षागी बनायको मंदिर को हमिले पुर्ण निर्मान गरी राखे का छों। इज्राइल का एउटा महान राजाले यो बनायरा सिद्ध्यायका थिये तरह हमरा पुर्खा अरूले शोर्ग का पर्मेश ले रीश उठायका होनाले वहाले तिनी अरूलाई बेविलोन का कल्दी राजा नभुकदन शोर को हात मा सुम्पी दिनो बयो। उनले एउट मंदिर लाई भतकायरा मानिश अरूलाई कईद गरी बेविलोन मा लगे। तरह बेविलोन का राजा कोरेश ले आफनो शासन को पईलो बर्षमा पर्मेश ले इस भावन को पुनो निर्मान गर्योस बन्ने योटा आग्या पत्रा जाहेर गरे। तिस बाहेक पर्मेश को भावन मा सुन्र चादी का भाड़ा अरू थिये। तिचाए नवुकादनेश ले एरुसलेमको मंदीर बाटा लगे रा बेविलोन मा राखे का थिये। ये भाड़ा अरु लोगे रा एरुसलेमको मंदीर मा फेरी राखा औनी पर्मेश को भावन तेसको उही लेके इस्तानमा पुनन निर्मान गर्योस। तब इने सेस बसरले आयरा एरुसलेम मा परमिश्वर का भवन को जग बसाले। तिस बेला देखी अईले सम्मा तिसको पुन निर्मान बही राये चा। तर त्यो काम अज़समा सी दिये को छायना। इस करन अब हजुर महा राजा को इच्या बहे बेविलोन को राजा की अभी लेखा लाये मा खोज तलास गरने हुकुम दी बाक्षियोस। यू खोजना लाये की एरुसलेम मा परमिश्र का ववन को पुन निर्मान को निंती राजा कोरेश ले आग्या पत्रा निकालनो बहे को रहे चा की रहे ना चा। तब इस बिशे मा महा राजा ले हमिलाई आपनो इच्या जनाई बाक्षियोस। इजरा को पुस्ताग 6 दे दारा को अग्या पत्रा तब राजा दारा ले यू हुकम गरे र बेविलोन को धुकुटी मा राखे को अभी लेखा लाये मा खोज तलास गरियो। ना दी प्रांत को एक बातान ना को किल्ला मा योटा मुठो वेटायो। र तेस मा यो इसमेर्ती पत्रा लेखिये गुथियो। कुरेश राजा को पुईलो बर्षमा राजाले इरुसलेमा परमिशुर को मंदीर बारे यो उर्दी निकालनो भयो। त्यो मंदीर बलिदान चड़ोनको निंती पुन निर्मान गरियो। र तेसका जागरू बसाली। तेसको उच्चाई 27 मीटर र चौडए 27 मीटर को र जुन ठुला ठुला डोंगा का तीन लहर र काटको एक लहर हो। तेसको खर्च चाई राजे की एक कोस बाटा दीनो पर्षा। नभुकदने सोरले एरुसलेम को मंदीर बाटा निकालेरा बेविलोन मा ल्यायका परमिशुका भावनका सुन्ड चादी का भाड़ा रूपनी फेरी एरुसलेम को मंदीर मा राखी दीनो पर्षा। ती सबय फरकाई परमिश्र को भावन मा आपनो इस्तान मा राखी दिनो पर सा। ती सबय फरकाई परमिश्र को भावन मा आपनो इस्तान मा राखी दिनो पर सा। ती मी अरूले दिन अहू न भीराई कन दिनो अर्थात सुर्ग को परमिश्र को परमिश्र को निम्ति बाचा हरू भेडा हरू अथवा थूमा हरू अथवा गहू नून दाखमद तेल जस्तु एरुशलिम का पुजारी अरूले माक्सन ति दिनो। कि तिनी अरूले सुर्ग का परमिश्र ले मनपर्ने बलिदान चड़ाउन राजारा तिनका छोरा अरूको दिर्गाई को निम्ति तिनी अरूले प्रातना गरे दियून। तिस बाइक मो इस तो हुकम दिदेचु कि जसले इस उर्धिलाई परिबर्तन गरला तिसको घर वाट योटा खमबा उखेलेरा तिसले तेही खमबामा उनिने चा। इस अपरात को कारण तिसको घर तुक्रा तुक्रा भई धुंगा को थुप्रो होस। आपनो नाव को निम्ति तिस इस्तान लाई आपनो बास इस्तान बनावनोने परमेशर ले इस उर्धिलाई परिबर्तन गरने वा येरुसलेमा परमेशर को तिस भावनलाई नस्ट गरन आट गरने कुनेपनी राजावा मानिसलाई बिधंग्स गरून। मा दारा राजाले यो उर्दी निकालेको हूँ। त्यो अच्छे रक्स पुरा गर्योस। मंदिर का निर्मान को समाप्ती रा अर्पन। तब दारा राजाले उनी अरूले दियेको आदेस यूफरेटिस पारीको प्रांतका राजेपाल तता नई सत्तार बोजनेर उनी अरूका सायोगी अरूले अच्छे रक्स पालन गरे। फाल्स अरूप यहुदी दर्मा गुरू अरू पुन निर्मान काम मा लागी रहे। रहागई अगम बक्तार इद्धो को बंग्सा का जकर्या को अगम बाडी द्वारा तिनी अरूको उन्नती बढ़दे गयो। इज्राल का पर्मिसर को आग्या अनुसार रा फारेस का राजा अरू कोरेस दारा रा अर्था सास्ता का उर्दी अनुसार तिनी अरूकले मंदिर को पुन निर्मान गरे रा काम सिद्ध्याए। दारा राजा को चैटो वर्षको अदार मैना को तिसरो दिन मा मंदिर को काम संपन्न गए। तिसपसी इज्राल का जन्ता अर्थात पुजारी अरू लेबी अरू रा निर्वासन बटा फरकेरा आयका अरू सब ले ठुलो रमाहाट साथ पर्मिसर का भावन को समर्पन सेवा मनाए। चेवा गर्न पुनरिस्ताप पन गरे निस्तार चाड पहलो मैना को चाउधौ दिन मा कईद बटा फरकेरा आयका अरू ले निस्तार चाड मनाए। पुजारी अरू रा लेबी अरू सब ले आफू आफू नाई पवित्र गरे का थिये। तिन अरू सब भीदी पुर्वक अनि लेबी अरू ले निर्वासन बाटा आयका सबय को निम्ती रा आफन पुजारी भाई अरू को निम्ती रा आफने निम्ती निस्तार चाड को थुमा मारे। निर्वासन बाटा फरके रा आयका इज्राइली हरू र अन्ने जाती अरू को असुद दता बाटा अलग रहे रा परमप्रभू इज्राइल का परमेशलाई खोजने अरू सब ले तियो संगय मिले रखाए। तिनी अरू ले रमाहाट साथ साथ दिन समा अखमेरी रोठी को चार मनाए। किना बने असुर को राजा को मन बदली गरे रा परमप्रभूले तिनी अरूले आन्नति तुल्याउनो बाए को थियो। फल सरुप इज्राइल का परमेशल का भवन को काम मा तिनी अरूलाई असुर को राजा ले सह्योग गरे का थिये। एजरा को पुस्तक साथ अधे एरुसलिम मा आये का एजरा रतिन को दल इगटना पची फारेश का राजा अर्था सास्त को राजक तो कालमा एजरा बेबिलोन बाटा उकलेरा आये तीनी सरया का छोरा जो अर्जया का छोरा जो हिलकिया का छोरा जो सल्लम का छोरा जो सादो का छोरा जो अहितूप का छोरा जो अर्मया का छोरा जो अर्जया का छोरा जो मरायत को छोरा जो जरया को छोरो जो उज्जी का छोरा जो बुक्की का छोरा जो अभिशु का छोरा जो पिनास का छोरा जो एलाजार का छोरा जो प्रदान पुजारी हारुन का छोरा थिये। बेवी अरु गबैया हरु रुध द्वारपाल अरु रुमंदिर का छोरा जोरा जोरा आँए। कि एज्राल एप्रम प्रभु को वेवस्ता अध्यन गर्न रव पालन गर्न रव इज्राल मा धर्म बिदी र धहर्मिक शिख्छास सिखाऊन आफयलए समर्पन गरेका थिये एज्राल एअर्था साथ को पत्र इज्रालाई दिनो बयका परम प्रभु का आग्या र धर्म बिदी को बिशे र धर्मिक प्रश्णमा निपून पुजारी सास्त्री इज्रालाई आर्था सास्त राजा ले दिये को राजय की प्मत्रकुनाकल यही हो राजा हरुका महराजा आर्था सास्त बाटा सर्ग का परमिक प्रश्णमा निपून पुजारी सास्त्री इज्रालाई अभिबादन। यहुदार एरुसलेम मा की बही रहे चा सो हर विचार गर्न राजार तिनका साथ जना सल्लाकार अरुले तीमिलाई पठाय का हुन। राजार तिनका सल्लाकार अरुले एरुसलेम मा बासिस्तान गर्न हुने इज्राईल का परमिक प्रमिक प्रश्णमा दिये का सून रचादी पनी तीमिले लान। चाथे बेविलोन को प्रदेश भरी तिमिले लाई जाना शक्ने जती सून रचादी रचादी। एस रकम बाट साडे हरू भेडा हरू थुमा हरू रतिन का साथ अन्न बली र अर्ग बली का सामन हरू तिमीले निस्चे किन्नो रतिनला एरुसलेम मा तिमरा परमिशुर का मंदिर को बेदी मा बली चड़ावनो तिस बाहिक कुने सून वा चादी उब्रयो भने तिमरा परमिशुर को इच्छे बमजीम तिमीर तिमरा दाजु भाई अरूले दस्तो ठीक लाक्षा तिस सेरी ने चलावना सक्षो तिमरा परमिशुर को मंदिर मा आराद नाको निम्ती तिमरो जिम्मा मा दियेका भाडा परमिशुर लाई सुम्पी दिनो रतिमरा परमिशुर को भावन को निम्ती चाये का कुने पनी अरू चीज बिजती मिले राज को सबाटा जुटावना सक्षो अब मा राज आर्थ सास्त यूफरेटिस पारी को प्रांत का सबे को सा धक्षी अरुलाई यो उकुम्दी अर्थात एक से तोड़ा चादी, एक से कोर गहुं, एक से बात दाकमत, एक से बात तेल र नून चाये जती चायें चा दी हालनों। स्वर्ग का पर्मिषर ले जे आग्या गर्नो भाई को सा, तियो स्वर्ग का पर्मिषर को मंदीर को निम्ती निस्चे पुरा गर्योस। नत्रता राजारा तिन का छोरा अरुको राज्यमा थी क्रोत आई परला। सुल लाउने तिमी अरुले अधिकार चाये ना, तिमी एजराले चायें तिमी सिता भाई को तिम्रा पर्मिषर को बद्धी अनुसार। युफ्रितिस पारी को प्रांत का तिम्रा पर्मिषर का विद्धी विदान लाई जानने, सबे मानिस माथी न्याये गर्ना, हाकिम अरुर्र न्याये करता अरु नियुक्त गर्नो। ती नजान्ने अरूत लाई चाई तीमिले सिखाऊनों। तीमरा परमिशुर को बैवस्तार राजा को कानुन पालन न गरने जुन सुकलाई पने कठोर दंडा दीनाई पर्शा, मिर्तु दंडाव वा देश निस्काशन, वा संपथी जफत वा कईद। परम्प्रभु आमरा पुर्खा रुका परमिशुर को प्रसम सा होस। जसले एसरी एरुसलेमा भयको परमिशुर को भावन को महीमा बढ़ावनों राजा को मनमा यो विचार हाली दिनो भयो। अनि राजा उनका सल्लाकार हरु र उनका सबई उच्च पदा धिकारी अरुका स सामने माप्रती आफनो क्रिपाद्रिस्टी प्रकट गरनों भयो। इसले परमप्रभु मेरा परमिश्र को हाथ ममाथी राय को छब निजाने रा मैले सहस गरें। रमा संग जाना इज्राहिल का मुख्य मुख्य मानी सरुलाई मैले भेला गरें। एज्रा को पुष्टक आठा ध्यय। एज्रा सिता फर्कीने परिवार का मुख्यार को सुची। अर्था सास्त राजको राजक्तो कालमा बेबिलोन बाटा मोसंग आयका परिवार का मुख्यारू रतिनी संग दर्ता भयका रू इने हुन। पिनास का परिवार का गेर्षोम, इतमार का परिवार का दानियल, दाउत का परिवार का सकन्या का छरा हत्तूस, परोष का परिवार का जकरियार तिनी संग दर्ता बाईका एक से पचास पुरूस, पहत मौाप का परिवार का जर यहा का छरा एल्ये हुए नैर तिनी संग दु पुरूस, जत्तु का परिवार का यहा सेल का छोरा सकन्यार तिनी संग तिन्से पुरूस, आदिन का परिवार का जोना थन का छोरा यह बेत्र तिनी संग पचास पुरूस, एलाम का परिवार का अतल्या का छोरा यहार तिनी संग सत्तरी पुरूस, सपत्या का परिवार का मिख का परेवार का यहील का छो रह अब्दी आarat इनी संहा तिनीर सथी पूरूश्ट इवापका परिवार के यहील का छो रह वद्द्द्द así अठार पुरूस। बानी का परिवार का योसी पिया का च्वरा सलमीत रतीनी संग एक से साथी पुरूस। बेवे का परिवार का बेवे का च्वरा जकरिया रतीनी संग अठाइस पुरूस। अजगात का परिवार का हकातान का अपसुरा यो हा नान रतीनी संग साथी पुरूस हरू बिगबय को परिवार का उत्तै र जकूर रतीनी अरूसंग साथी पुरूस येरुसल्लेम मा फिरता मैले तिनी रोलाए आहावाती रबगने नदी को किनारा मा भेला गरे रहामी तेहां तीन दिन सम्मा सीबिर खड़ा गरे रबसे हूँ जब मैले मानी सरूर पुजारी अरुको निरीचन गरे तब मैले कुनाई पनी लेवी लाई तेहां देखिना इसले मैले अली एजर अरी अल समा यहा अलनातान यारीम अलनातान नातान जगरिया मर्सुल्लाम ये मुखे मुखे मानी सरूर यो यारीप अलनातान ये बुद्धिमान मानी सरूलाई बोलाए रग कासी पिया इलाका का मुखिया इद्धो कहा जाना आदेश दिये रपठाए। महली का परिवार का एक बुद्धिमान मानेश शेरे बिया लाई तिनका छोरा हरू रदाजुबाई अरू को साथ मा जम्मा अठारा जना पूरुश अरूलाई लियाए। लेवी अरूलाई सागाउन इस अस्यवक नियुक्त गर्ने प्रथा दाउत रतिनका अधिकारी अरूलाई इस्तापित गरे का थिये। इनी अरू सबे नाउ नाउ गरी दर्ता भहे का थिये। तवा हामरा पर्मिषर को सामू हमी आपुलाई दिन तुल्याओन रहा हामरा अफ़ने निम्ती आपुलाई बाल बच्चा अरू का निम्ती रहा हमरा सबुय संपती को निम्ती वहां संग कुसलताको यात्रा मागों भनी मैली त्याहा अहावा नदीको किनारमा उपबास बसने गोशना गरे बाटोमा अमरा सत्र अरुका बिरुदमा सिपाई हरू और गोर चड़ी अरू हमिलाई साहेता गर्ना अमरो सात्मा रक्चक बही जानालाई राजा कहा मागना मलाई सारमा लागयो किना बने हमीले राजालाई इसो बने का थियों वहालाई खोजने सबय माथी हमरा परमिशर को निगार रहां चा तर वहालाई त्यागने अरु सबय माथी वहां को भाहिंकार क्रोथ पर चा इसले इसको लागी हमीले उपबास बसेरा हम परमिश्र लाइ बिंदी चड़ायों रोवाहले हमरो बिंदी सुन्नु भयों तब मैले सेरी बियार रहसब ब्यार रतीनी अरुका दाजु भाई अरुका दस जना का साथ मा पुजारी अरु मद्दे का बारा जना मुख्य मुख्य अरुलाई अलग गरें र राजा र उनका सल अरु भाडा अरु तिनी अरुका हाथ मा मैले तवले र दियें मैले तिनी अरुका हाथ मा बाईस जार किलोग्राम चादी 34 किलोग्राम चादी का भाडा अरु चाँंतिस से किलोग्राम सुन, आठ किलोग्राम सुन का बाटा र सुन जस्ते बहु मुल्ने असल कासा का दी ओटा भाडा रुपनी दियें मलेती मानी शरुलाई बने तिम्य रुका साथे इभाडा रुपनी परम्प्रभु मा समर्पन गरिया का छन इसुन र चादी अरू परम्प्रभु तीम अरू का पुर्खा अरू का परमेशर लाई चड़ाये का राजी खुशी का भेटी हुन। मुखे पुजारी अरू, लेवी अरू र इज्रायल का परिवार का मुखे अरू को सामने एरुसलेम मा परमिशर को भावन का कोठा अरू मा इन नदिवन जेल सम्मा तीमी अरूले इनको वसियारी पुरभग सुरक्ष्या गरनू तबती पुजारी अरूर लेवी अरूले इरूसलेम मा परमिशर को भावन मा लई जाना सून तोलिय का चाधी र पवित्र भाडार को जिम्मा लिये पहीलो मैना को बारों दिन मा इरूसलेम जाना हमी आहावा नदि बाटा हिडेउं प्रम्रिसर को हाथ हमी माथी भये कोले आमीलाई वाहले बाटो माँ सत्रो अरूर ढूकेर बसने लुटेरा अरू देखी बचाउनो बयो यहरू सलेम माँ पुगे बची आमीले तिन दिन सम्मा विश्राम गर्यों अनि चाउथो दिन मा तिसुन चादीर पवित्र भाड़ा अरू हाम्रा परमिसर को घर मा उरी हा पुझार इका छरा मरे मोत को जिमा मा दियों तिनी संग पिन आसका छरा एला जार थिये र लेवी अरू एसु आका छोरा योजा बात्र बिन्नु इका छोरा नोव दिया पनी त्याँ थे सब इतो गंती र तौल को इसापले जांच गरियो केस बेला संप्रून ओजन को सुची बनाईयो केस बजसी निर्भासन बाट फरके का अरूले इस्राइल को पर्मिशур को निम्ती हूम बली चडाये संप्रून इस्राइल का निम्ती 12 ओटा साड़े 96 ओटा ब canyon 77 थुमार 15 बली शुरूप 12 ओटा बोका तिनी अरूले चडाये इस सबे परमप्रभु को निम्ती होमबली थिये। तिने अरूले इफ्रेटीस पारी को प्रांत का राज किये बड़ा हकीम अरूर राजेपाल अरूलाई राजा को आदेश पत्रपनी दिये। अनि उन्य अरूले मानिश अरूलाई रा परमिशर को भावन को निम्ती साहेता दिये। एजराको पुस्तक नव अध्याए। एजराको प्राथनार पचताप। जब इस सबे गरी सिध्याए तब अग्वा हरूले मका आयरा भने। इस्राइल का मानिश पुजारी अरू र लेवी अरू समेतले। छिमेक का मानिश अरू अर्थात कनानी, हित्ती, परिजी एबसी, अमननी, मोवे, मिश्री र एमरी अरू का घिनलाक दा काम अरू देखी आफुले अलग राखेका छैनन। तिनी अरूले इजाती अरू का चेली बेटी अरूले आफू र आपना छोरा अरूको निम्ती पत्नी अरू राखेका छन। र एसरे पभित्र जाती शरुसंग मिसीय का छन र येस मा अग्वाहरू र अधिकारी अरूने खास्त दोसी छन जब मैले योकुरा सुने तब आपनो पोसाक र खास्तो चाते र आपनो कपाल र दावरी उखेले र अवाक भही रहे अनि निर्वासन मा गय का हरुको एस दोस को कारण इजराल का परमिशर का बचन देखी डराउने अरू सबई मेरा चारे तीरा भहेरा जम्मा भहे मा त्यां बेलुकी का बलिदान को समय सम्म अवाक भही रहे जब बेलुकी का बलिदान को समय मा मा फाटे को पोशाक र खास्टो मानाई आफुलाई सोयम वच्चाय को अवस्ता बाट उठें मैले गुडाटे के र परम्प्रगु मेरा परमिशर तीरा हात पसारी एसो भने र प्रात्ना गरे हे मेरा परमिशर मेरो अन्वहार तपाइतीरा उठाउनम सारे लज्जेत र अपमानेत भाय को छू किना वने हे मेरा परमिशर हामरा पाप हामरो सीर बंदा अगला भाय का छन हामरो दोस आका सम्माई पुगे को छा हाम्रा पुर्खा आरूका दिन देखी आजाको दिन सम्मय हाम्रो दोस अत्यynnत थुलो भाहे कर स्थ आम्रो अधर्मले गर्दा हामी अरू रा हाम्रा राजा रा हाम्रा पुजारी अरूलाइ बिदेशी राजा रुको हाथ मा अम्रितु कईद लोट पीट्र ठुलो बैजात को सीर हुनु परेको छा रा हमरो बर्तमान दसापने यस्तेई छा तर अब परम्प्रभु हमरा परमेशुले हमरा लागे किही बाकी मानिश रुलाई दिये रा रा हमीलाई आपनो पवित्र इस्तान मा सुरक्षित इस्तान दिये रा हमी माथी एक छीन को लागे किरपालो नु बाएको छा रेसरी हमरा परमेशुले हमरा आखामा जोती दिनु बाएको छा रा हमरो दासक्त मा किही आराम दिनु बाएको छा हामी दा सोरू बयता पनी हामरो दासक्तो को बंदन मा हामरा परमिशुले हामी लाइ त्याक नो बयको छाई न वहाले फारेस का राजा रुका सामु हामी माथी आपनो क्रिपा देखाऊनो बयको छा हामीले हमरा परमीषुर को बावन पुनमरमत गर्न रा तेशका बाध्के का भाग लाए पुननिर्मान गर्न वहाले हमीलाइ जीवन प्रधान गर्नो भाईको छो यहुदार एरुसलेमा रक्षाक निंती वहाले एवटा परखाल दिनो भाईको सो अब हे हमरा पर्मिशोर एती भाय पचे हमें के भनों तपाइले आपनो तास अगमभकतार द्वारा दिनो भाय का आज्यार को अपहेलना हमीले गरेगा छो जब तपाइले एज असो भन्नो भाय को थियो तिमे अरूले अधिकार गर्नलाई प्रवेश गरिराई को देश तेश का मानिशर को द्रुस्ट ताले दुसीद भाय को छो आपनो घिनलागदा चलन द्वारा ती अन्य जाती अरूले तिस देश को कुना कुना समय आपनो असुद ताले भरेगा छन एज कारन तिमे अरूले आपना छोरी हरूलाई उनियरुका छोरा अरूसित र तिमे अरूका छोरा अरूलाई उनियरुका छोरी हरूसित विवार गरी दिनू, तिम्योर्व ले ओनियोर सिता मित्रता को सम्जता राखना नखोजनू, यहारे तिम्योर्व सक्ती शाली भाईरा तिस देसका असल असल कुरार को भोग गरने शव। रो तिम्योर्वको संतानलाई त्यो, चीरस्थाई अधिकार होनालाई च्छोडी राखने अब हम्रा दुरुष्ट कामरू रहा हम्रो ठुलो दोसको कारण हमिले दुख पायको भहे तापनी तपाई हम्रा पर्मिशोले हमिलाई हम्रा पापनुसार पाउनो पर्ने भन्दा कम दंड दिनु बहिको छा हमिलाई एस्तो बाकी हिस्षा दिनु बहिको छा कि हमी फेरी तपाई का आग्याड उनलंगन गरेर एस्ता घिलनागदा चाल मा चलने मानी शरुषंग बैबाहिक समन्द जडों कि तपाई हम्रा निंती कुने अवसेश नरा कि नास गर्ना सम्मा रिशावन होने थिये नरा ये परमप्रभु इस्राल का पर्मेशोर तपाई धर्मियोन चा आजा हमी अवसेश को रूप मा छोडिये का चाओ हमी आपनो दोस मा तपाई को सामो पस्तित चाओ एदपी हमरो दोस को कारण हमी मद्धे को कोई पनी तपाई को सामो टीक न सकते नौ इस्रा को पुस्तक दस अध्यै मानिश रूले आपनो पाप सिंकार गरेका जब इस्रा परमप्रभु का भवन को अगी लंपसार परदई प्राथना गर्दई पचताप गर्दई र रूदे थिये तब इस्राइल को योटा ठूलो भीर लोगने मानिश स्वासने मानिश र के सक्कन नियाले इस्रालाई भने हमरा चारही तीरा का बीदेशी मानिश र का छोरी अरू बाट पत्नी अरू ले आएरा हमिले आपना परमिश र को बिरुदमा अपराध गरेगा छों तर एसो वायता पने इस्राइल को निंती अजग केही आसा छो एसे कारन मेरा प्रभु को र हमरा परमिश र को आग्या देखी डराउने अरू को सल्ला अनुसार अब इस सब इस्वासने मानिश र र तीनी अरू का छोरा छोरी सब वलाई त्यागी दिने हमी आफ़े हमरा परमिश र सिता बाचा बादों र ब्यवस्ताले दीए बमजीम काम गरों अब उतना होस्त यो काम तपैको हाथ ledश आमी तपलाई साथ दिने सो साथ गरेरा काम गर्न होस्त तब इस्वास खडा बहन लेवी अरूर सब इस्वाली अरूलाई सुझाब गरी र एका कुरा पूरा गर्न सफत खाना लाए औनि तिनी अरूले सफत खाए त्यस्वासी एज्वा किनवने कईद बाटा फरके रा आये का अरुका अपरात का निम्ती तिनी बिलाब गर दे थिये। तेसपची निर्वासन बाटा फरके का अरु सबई एरुसलेम मा भेला होन भने रहुदार एरुसलेम बरी योटा गोशना गरियो। एदि तीन दिन भीत्रमा कोही ना आये को खंडमा अधिकारी अरुर धर्म गुरु अरुको फई सला अनुसार तिसको सबई दन सम्पती जफत गरिने शा। और कोईद बाटा आये का अरुको समुदाय बाटा तियो अलग गरिने शा। एदार बेन्यमिनका सबई मानी शरू तिन दिन भीत्रे एरुसले मा भेला भये। र नवो मैना को बिसम दिन मा यो घटनार ठुलो बर्शा को कारणले सबई मानी शरू दुखीत भये। परमप्रभु का भवन को सामुनने चोक मा बसे। तव खडा वैर पूजारी एजराले भने। तिम्यो रुले 22 इस्त्रिय रुशित विवाग गरे र अपरात गरेगा शो र इजराइल को दोस्त बढ़ाएगा शो। अब परमप्रभु तिम्यो रुका पुर्खा रुका परमिशर को सामनने आपनो पाप सहिकार गरा। रवाख को इच्ची अनुशार काम गरा। तिम्यो रुब बिदेसी मानी शरू र तिम्यो रुका बिदेसी पत्नी रुबाटा अलग हौ। तब भेला भयका संप्रुन समुद्दायले करायर जबाद दिये। हो तपायले भर्नो भय भमजीम हामिले गर्नई पर्ष। तरा हामी योटा ठुलो भीर्ष। र यो बर्षा रितिको समय छ। हामी यहां खुला ठाउमा अभीर न सकते न। एस बाएक यो काम एक दुई दिन मा खतम हुने छैना। किना वने एस बिशेमा हमिले घोर अपराद गरेका छौ। हाम्रा मुख्य पदा धिकारी अरुले हामी जम्मय समुद्दायको निम्ती काम गरे देऊन। एस बिशेमा परमप्रवको भैंकर क्रोध सांतन न हौन जेल। हाम्रा सहर मा हुने बिदेशी इस्त्रिशित बिवा गरेका अरु सबई तोकिय को समय मा हाजिर हौन। अर्थात हरेक मानिस आपनो सहर का धर्म गुरूर नियाय करता अरुको साथ मा हाजिर हौन। केवल असा हेल का छोरा जोना थन्र तिक भा का छोरा याजा यहाले मशुलाम्र लेवी सबबत्तै को समर्थन पायर एसकुरा को बिरोत गरे। एसे कारा निर्वासन बाटा फरकेरा आये का अरुले सुजाप गरे अनुसार काम गरे। पुजारी एजराले आफनो आफनो परिवार का गराना गराना लाई प्रतिनी दिग्तो गर्ना नाउ तो केका अरुलाई छाने। तिनी अरुले दसम मैना को पहिलो दिन एस बिशेमा जाज सुरु गरे। र पहिलो मैना को पहिलो दिन बिदेशी इस्त्री और सित विवा गरे का सबे को खोश तलास गरी सिद्याए बिदेशी इस्त्री सित विवा गरे का और को सुची बिदेशी इस्त्री विवा गरने और पुजारी परिवार का योसा दाक का छोरा येशु और र तिन का दाजु भाई अरुका मासे यहा एली एजर यारीब र गदल्ले हा थिये तिनी अरुले आपना पत्नी अरुलाई त्यागी दिने बाचा गरे र तिनी अरुले दोस बली को रुपमा आपना बागाल वाता एउटा भेडा पनी लाए इम्मेर का परिवार का हनानी र जब दिया रामी का परिवार का मासे यहा एली आ सामा यहा यहील र उजी यहा पसहूर का परिवार का एने मासे यहा इस्माईल नतनेल योजाबाद र एलासा लेविय रूमा योजाबाद सीमी केला यहा अर्थात कलिता पतहिया हा एहुदार एली एजर गवय रूमा एल्यसीम गरपाल रूमा सल्लूम तेलेम र उरी और अरु इजराली रूमा परोशा का परिवार का रम्याहा इज्याहा मल्कीाहा मेयामीन यलाजार मल्कीाहा रबनायाहा इलाम का परिवार का मतन्यहा, जकरिया, यही इल, अब्दी, इरे मोत र एलिया, जत्तु का परिवार का इर्यो एनै, इल्यसीम, मतन्यहा, इरे मोत जाबात र अजीब जा, बेवे का परिवार का इहो हनान, हनन्या, जब्बई र अतले, बानी का परिवार का मस्तुलाम, मल्लूक, अदयाह, यसुप, सालर, एरेमोत पहत मुआप का परिवार का अदना, केलाला, बनयाह, मासयाह, मतनयाह, बजलिल, बिन्वी, मनसे हारिम का परिवार का अली एजर, इसी यहा, मल्की यहा, सामयाह, सीमे ओन, बिन्यमीन, मल्लूक, रसमर यहा आस्म का परिवार का मतनय, मतनना, जाबात, एली पेलेद, एरेमय, मनसे, रसीमी बानी का परिवार का मादय, अम्राम, उयल, बनयाह, बेदयाह, कलहू, बन्याह, मरेमोत, एल्यासिप, मतन्याह, मतन्याह, बिन्वी का परिवार का शीमी, सिलिम्या, नातन, अदयाह, मक नादय बै, सासै, सारै, अज्रेल, सिलिम्या, समरया, सल्लूम, अर्मयाह, रयोसेप, नेबो का परिवार का इल, मतित्याह, जाबात, जबिना, एद्दै, यो एल्रा बनयाह, इस सबले बिदेसी इस्त्री हरोलाए भीवा गरेका थिये, अनि तिनी अरोले उनी अरोलाए तिनी अरोका चोरा छोरी हरो समेत त्यागी दिये,